आज मैं कैप्टन साब दा एक ब्यान जिड़ा उना ने कल दिता जित्थे अपने किसान प्रावादे उत्ते इल्जाम लाया गया कि साड़े किसान पंजाब दी अर्ध विवस्ता खराव कर रहे ने तो एक तरीके तो सूबे दे मुख मंत्री ने अपने ही सूबे दे किसाना नूँ कहता तुसी पंजाब छटके जाओ दिली जाओ दिली जाके आपनी लड़ाई लड़ो मैं समझ दियां एस तो होर कटिया की ब्यान हो सकता है कि कि किस हद ताइं तुसी मोधी दे सामने कुटने टेक सकते हो कि आज मोधी दी बोली बोनन लाग गया कैप्टन अमरंद देखेरो पावे ओथे मीप है पावे ओथे आंधी आए तुफान है गर्मी होए सर्दी होए पावे तुसी जी ओ पावे तुसी मरो जाके ओथे बैके आप दी लड़ाई खुद लड़ो कदे सुन्याए कोई सुपे दी सरकार दे लोकी जाके सड़तां चे बैके दस-दस महीने लड़ाई लड़े ने ते सुपे दा मुख मंत्री एक दिन जाके ओना दे नाल ना बैठिया है ते ना ओना दी गल मनवान वासे जाके केंदर ना लड़ाई लड़ी है ते आज ओस लड़ी पाशा भोलते होए इना कुछ कह गया कि सड़े किसाना में अर्थ विवस्था खराब कर रहे ने कैप्टन साहब जिम्मेवारी थ्वाड़ी से गी अर्द विवस्थानु ठीक कर ना और या सबस्थानु ठीक करकर चूठे लारे करकर नौकरी दे कर्जा माफी दे पूरा करना थ्वाड़ी जिम्हेवारी सी पौने पांच साल होगे खजाना खाली नहीं तो सी हर पक्खो तुसी भृष्टा चार ते अत्या चार दी सरकार चलाई आप दे फारमाउस विच बैके ते आज जे काले कानून जे लग्यू होए ने एवी थ्वाड़ी देने अधिक पंजाब दा महौल ना खराब करो जाओ जाके दिली लड़ो जेडिली सरकार जेडी पुछ भी नई रही बात नहीं कर रही कि साना देनाल कि पंजाबियां दे मुख मंत्रियां जाके उस सरकार दा भुवा खड़ खटाया कि मैं आप दी पूरी सरकार देनाल अपने कारद विवस्ता खराब कर रहे हो तो जाओ निकल जाओ बैता कदे हो जी किसे मुख मंत्रीन हो जी भाशा अपने वह लोका वास्ते बोल दे हो सुनिया नहीं तो मैंनो हरानी है तो दुख है कि जिन्ना तो मिठाईयां मूह मिठे किते जान देने आज ओभी चुप बैठे कारद जाओ अपने टिए गास्ते एंदे निकल रहे हो जाओ बढी को जाओ अपने दिए भी बैठे की में इस अधिए जाह सीवें जाओ जुठे पास्ते घ्र देवल धुझा में सुनिया घ्रावण पिरणिया झास्ते